दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल TODAYUPDATE में। तो चलिए आज बात करने वाले हैं उत्पादन सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा के बारे में। इसमें हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में इसकी सिलेबस क्या होने वाली है और एग्ज़ाम की क्या पैटर्न है, सारी चीज़ें इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दें, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। JSSC की तरफ से जो ये विज्ञापन निकाली गई है और यहाँ पे बताने वाले हैं कि सारी चीज़ें पहले भी मैंने बता चुका है एक वीडियो में, बट यहाँ पे हम आपको बरवली यहाँ पे बता देते हैं पहले इसका इंट्रोडक्शन। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं, फ़ी जो हो एक हज़ार, ए, सॉरी, एक सौ रुपया होने वाली है और एस टी एस सी के लिए यहाँ पे देख सकते हैं जो आपकी फ़ी है वो फिफ्टी रुपीज़ होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे पद की, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका पाँच सौ तिरासी पदें निकाली गई है। चलिए नेक्स्ट बताते हैं यहाँ पे सारी चीज़ें, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं कि उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक यहाँ पे आपकी यहाँ पे वेतन होने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि टेंथ पास कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। चलिए यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो है आपकी यहाँ पे सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है वो चीज़ हम आपको यहाँ पे इस वीडियो में बताते हैं। तो जैसे कि ये सब सारी चीज़ें इसका इंट्रोडक्शन दे दिया गया है, आप इसे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ से बात करते हैं जो कि ये जो है आपकी सबसे इम्पोर्टेंट परीक्षा का जो कि स्वरूप है, ठीक है। तो इस स्वरूप के बारे में हम आपको बता देते हैं। परीक्षा का स्वरूप एवं पाठ्यक्रम जो कि परीक्षा नियमावली तीन चरणों में होगी, जिसमें से पहला जो होगा ये आपका एग्ज़ाम से पहले शारीरिक क्षमता जो कि है आपका होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो होगा वो परीक्षा लिखित होगी, उसके बाद यहाँ पे चिकित्सिक जांच होगी, ठीक है। तो इसमें हम पहला बात करते हैं जो कि ये झारखंड सरकार जो कि पुलिस नियुक्ति नियमावली जो कि पुलिस सेवा के लिए भर्ती जो पद्धति 2014 के पर जो कि प्रावधान जो निकाली गई है, इसमें से हम आपको बता देते हैं कि शारीरिक दक्षता परीक्षा जो कि क्वालिफाई परीक्षा होगी, जिसमें से आपको कोई अंक दे, देनी होगी, ठीक है, दे नहीं होगी। यहाँ पे देख सकते हैं जिसमें से कोई अंक दे नहीं होगा, ठीक है। चयन जो कि पार्षद शारीरिक माप एवं शारीरिक योग्यता की योग अथवा यहाँ पे देख सकते हो आयोग परीक्षा की सूची आयोग को उपस्थित करेगी, ठीक है। तो यानी कि आपको पहले एग्ज़ाम से पहले आपको शारीरिक यहाँ पे सारी आपको टेस्ट देनी होगी, उसके बाद ही आप दूसरा चरण में आप जा सकते हैं। जैसे कि अगर बात करें यहाँ पे देख सक-, सकते हैं, उसके बाद देख शारीरिक दक्षता परीक्षा के सफल अभ्यर्थी ही लिखित परीक्षा दे पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ देख पा रहे हैं लिखित परीक्षा के आधार पर मेघा, मेघा जो कि अनु आपका मेगा सूची तैयार की जाएगी, जिसमें से कोटिवार रिक्तों की संख्या जो है तीन गुना, जो कि अभ्यर्थियों को चयन चिकित्सा जांच के लिए किए जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे देख पा पा सकते हैं कि चिकित्सा जांच झारखंड राज्य पुलिस नियुक्ति नियमावली जो कि पुलिस सेवा के लिए भर्ती पद्धति जो कि 2014 वर्णीय आधार पर यहाँ पे लिए जाएंगे। यहाँ पे सारी चीज़ें दे दी गई है कि यानी कि पहले जो आपकी एग्ज़ाम सॉरी पहले जो आपकी यहाँ पे शारीरिक जांच होगी, उसके बाद एग्ज़ाम होगा, उसके बाद चिकित्सा जांच होगी। जैसे चिकित्सा जांच की योग एवं आयोग अभ्यर्थी की यहाँ पे सूची आयोग को चयन पार्षद द्वारा उपस्थित कराया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं लिखित परीक्षा की। तो यहाँ पे आपकी जो परीक्षा होगी, आ, क्या इम्पोर्टेंस है परीक्षा को लेकर के, यहाँ बताते हैं कि लिखित परीक्षा में नियमावली तीन पत्र होंगे, जिसमें से प्रत्येक पत्र की परीक्षा अवधि दो घंटे की होगी, ठीक है। उसके बाद तीनों की पत्रों की जो कि है यहाँ पे प्रत्येक पत्र तीन अंक के होंगे, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक के होंगे, सही उत्तर के लिए तीन अंक प्राप्त किए जाएंगे, ठीक है। यानी कि आपकी जो एग्ज़ाम होगी वो दो आवर का होगा, ठीक है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन के लिए आपको तीन मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी दी गई है गलत उत्तर, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक कटौती की जाएगी, यानी कि माइनस मार्किंग भी यहाँ पे होने वाला है आपका। तीन पत्रों की जो कि सभी प्रश्न वस्तुवृत्त और यहाँ पे बहु वैकल्पिक उत्तर आधारित होगी, ठीक है। पहला पत्र जो आपकी एग्ज़ाम होगी वो भाषा ज्ञान का होगा, जिसमें से हिंदी ज्ञान अस्सी मार्क्स का होगा, अंग्रेजी ज्ञान चालीस मार्क्स का, तो टोटल एक सौ बीस मार्क्स की आपकी यहाँ पे एग्ज़ाम होगी। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे आपको देख सकते हैं इन परीक्षा में जो है उत्तीर्ण होने के लिए थर्टी मार्क्स यहाँ पे आपको यहाँ पे न्यूनतम लाना अनिवार्य होगा, निर्धारित होगी। न्यूनतम जो है कम से कम आपको यहाँ पे आ, सफल अगला नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए आपको यहाँ थर्टी मार्क्स यहाँ पे लाना होगा पत्र वन में। पत्र टू की बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जनजाति भाषा ज्ञान होना आपके लिए बहुत अनिवार्य है, जिसमें से यहाँ उर्दू, संथाली, बंगाली जैसे मुंडारी हो, ये आपकी यहाँ पे भाषा है। जो भाषा आपकी है उस भाषा में यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ प्रश्न यहाँ पे पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको यहाँ पे यहाँ पे तीस जो कि प्रतिशत न्यूनतम अंक यहाँ पे अनिवार्य होगी। नेक्स्ट बात करते हैं पत्र थ्री की। तो पत्र थ्री में इन पत्र में पूछे जाने वाले प्रश्न की संख्या 120 होगी, जिसमें से यहाँ पे एवं विषय तथा प्रश्नों की संख्या अधलिपि लिखित होंगे, जैसे कि सामान्य अध्ययन जिसमें से 40 मार्क्स जो कि झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान 50 मार्क्स का होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे जो कि ये सामान्य विज्ञान है जो कि 20 मार्क्स का होगा, सामान्य गणित जो है वो 10 मार्क्स का है। तो टोटल एक सौ बीस सॉरी।
प्रश्न होंगे, ये सारे प्रश्न होंगे, ठीक है। तो 120 प्रश्न होंगे टोटल। तो इसमें से अभी आपको यहाँ पे 30 परसेंट आपको यहाँ पे अनिवार्य होगा लाना। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे टिप्पणी जो कि यहाँ पे दी हुई है कि पत्र फर्स्ट में भाषा ज्ञान की परीक्षा न्यूनतम आज थर्टी परसेंट होगा। न्यूनतम आजकल से कम से अंक प्राप्त करने के लिए अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए चयन हो असफल योग्य माने जाएंगे। यानी कि थर्टी परसेंट से अगर आपका कम है, मतलब लेस देन थर्टी परसेंट है, तो आपका यहाँ पे असफल माना जाएगा। यहाँ पे क्लियरली लिख दिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे पत्र टू की क्षेत्रीय जनजाति भाषा ज्ञान तथा पत्र थ्री सामान्य ज्ञान की परीक्षा नियुक्ति आज थर्टी परसेंट आपकी यहाँ पे होनी चाहिए। पत्र थ्री की भी यहाँ पे दे दी गई है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली लिखा है पत्र वन, पत्र टू और पत्र थ्री की परीक्षा न्यूनतम थर्टी परसेंट अथवा इसके अधिक अंक प्राप्त करने के लिए के के वाले, यानी कि यहाँ पे अभ्यर्थी पत्र टू और पत्र थ्री में प्राप्त अंकों को जोड़कर यहाँ पे आपकी मेधा सूची तैयार की जाएगी। यानी कि पत्र फर्स्ट में आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है थर्टी परसेंट से, ठीक है, और पत्र टू और पत्र थ्री से आपका मेधा सूची को तैयार किया जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं प्रत्येक पत्र की जो कि परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं मुखित परीक्षा की पाठ्यक्रम दी गई है, जैसे कि हिंदी की भाषा में जो कि आपके यहाँ पे प्रश्न पूछे जाएंगे उसकी यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पूछा जाएगा। इस विषय में हिंदी पठित अनुच्छेद जो कि अनसीन पैसेज तथा हिंदी व्याकरण पर आधारित प्रश्न होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं अंग्रेजी भाषा की सैम में, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं इस विषय में अंग्रेजी अपठित अनुच्छेद जो कि अनपैसेज अनसीन पैसेज तथा अंग्रेजी व्याकरण पर आधारित प्रश्न होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे पत्र टू की, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ डिस्क्राइब में दे दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है जनजाति भाषा, ठीक है, क्षेत्रीय भाषा जो कि व्याकरण में आपको पूछे जाएंगे क्या क्या, यहाँ सारे सिलेबस दे दिया गया है, ठीक है। ये सारे सिलेबस हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। हो की सिलेबस है, खोरठा की सिलेबस है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्लियरली। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे खड़िया की सिलेबस है, ठीक है, सारी सिलेबस यहाँ पे दे दिए गए हैं। आप जिस भाषा को चूज़ करेंगे उस अनुसार से यहाँ पे सिलेबस के आधार पे यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं और भी यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे बताते हैं आपको कि पत्र थ्री में सामान्य ज्ञान जो पूछे जाएंगे उसके भी यहाँ पे सारे डिटेल्स में दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे हम बात करने वाले हैं, इनमें भारत देश एवं झारखंड राज्य के संबंधित में विशेष रूप से यहाँ पे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से सामाजिक विषय, राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरीय पुरस्कार, भाषा जो कि ये आपकी भारतीय भाषा पुरस्कार, लिपिक, राजधानी, मुद्रा, यहाँ पे खेल कूद महत्वपूर्ण घटनाएँ जो है भारत के इतिहास, संस्कृत, भूगोल, पर्यावरण जो कि स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि एवं प्राकृतिक संसा, संसाधन की जो कि प्रमुख विशेष एवं भारत के संबंधित राज्य व्यवस्था, पंचायती राज जो कि सामुदायिक जो कि विकास, झारखंड राज्य की जो कि सामान्य जनजाति, ये सारी चीज़ें यहाँ पे पूछे जाएँगे। नेक्स्ट बात करते हैं झारखंड राज्य के संबंधित ज्ञान भी पूछे जाएँगे, जैसे कि झारखंड राज्य से भूगोल, इतिहास, जो कि संभवतः संस्कृति, भाषा सहित स्थान, खा, खान खनिज यहाँ पे देख सकते हैं, उद्योग, राष्ट्र आंदोलन, जो कि झारखंड योगदान के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, विकास योजना, खेलकूद इत्यादि भी यहाँ पे पूछे जाएँगे। सामान्य विज्ञान से भी यहाँ पे देख सकते हैं, सामान्य गणित से भी यहाँ पे देख सकते हैं, सारी सिलेबस यहाँ पे दे दिए गए हैं, जैसे कि आप यहाँ शारीरिक क्षमता बात करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं मात्र पुरुष अभ्यर्थियों के सीने की माप की जांच की जाएगी। अभ्यर्थियों की शारीरिक मापदंड जीरो मतलब खंडित जीरो सिक्स से अनुरूप है, ठीक है। दौड़ में आपको देख सकते हैं पुरुष के लिए यहाँ पे दस किलोमीटर सिक्सटी मिनट में आपको यहाँ पे तय करनी है। महिला के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि पा, पाँच किलोमीटर चालीस मिनट में तय करनी है। शारीरिक क्षमता परीक्षा के लिए यहाँ पे दी गई है, एलेवेंथ में जाकर के, सॉरी नाइन में जाकर के देख सकते हैं, प्रतिष्ठ नाइन में जो कि ये आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे आपका चिकित्सा जो कि जांच होगी, जिसमें से आपको लिखित परीक्षा के उत्तीर्ण अभ्यर्थी ही चिकित्सा जांच जो कि जिला के असैनिक शल्य चिकित्सा समूह चिकित्सा पदाधिकारी की अथवा अथवा उनके द्वारा गठित चिकित्सा पदस्थ जो कि द्वारा किए जाएंगे। उक्त परीक्षा परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थी ही यहाँ पे मेधा सूची पे जो इसकी मेधा सूची बनाई जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे मुख्य, यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके मुख्य परीक्षा की आधार पर मेधा सूची तैयार किए जाएंगे। ये सारी मुख्य परीक्षा की यहाँ पे दी गई है, कैसे आपको यहाँ पे किया जाएगा। नेक्स्ट बात करें परीक्षा की निम्न न्यूनतम अर्हता के कम अंक पाने वाले अभ्यर्थी मेधा सूची की शामिल नहीं किए जाएंगे, जैसे अनारक्षित के लिए चालीस परसेंट अनिवार्य होगा। उसी प्रकार से यहाँ सारी कैंडिडेट को कितनी, जैसे अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए थर्टी टू परसेंट, ठीक है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी फोर, पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, आदिम जाति के लिए थर्टी और आ, जो कि आर्थिक रूप से जो कि ई डब्ल्यू एस उसके फोर्टी परसेंट होगी। अभ्यर्थियों की यहाँ पे देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे आपका प्रमाण पत्र सत्यापन किए जाएंगे, सारी चीज़ें यहाँ पे दिए गए हैं। नियुक्ति के लिए क्या-क्या प्रक्रिया होगी वो भी यहाँ पे दे दिया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है।
तो आज के लिए इन्फॉर्मेशन इतना ही था। आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी क्या हम यहाँ पे इसकी सिलेबस बताएं और क्या-क्या यहाँ पे आपको परीक्षा की गाइडलाइंस होगी, सारी चीज़ें बता दी। आई होप सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। और मेरे यूट्यूब चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। और मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर कर लें ताकि और भी मोर इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।